आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है jyotish Urja में। आज मैं आपको एक ऐसा उपाय बताने वाली हूँ जो शत्रु बाधा मुक्ति के लिए है। शत्रुओं से मुक्ति हर कोई चाहता है, वो शत्रु कैसा भी हो सकता है। आपके जीवन में कोई भी ऐसी स्थिति जो आपके विरुद्ध हो वो आपकी शत्रु है, चाहे वो बीमारी है, चाहे वो गरीबी है, दरिद्रता है, कैसी भी स्थिति हो वो आपकी शत्रु हो सकती है। और हर स्थिति में आप इस उपाय को कर सकते हैं जो आज मैं आपको बताने वाली हूँ। बहुत सारे लोगों की परेशानियां अलग-अलग होती हैं। हर कोई व्यक्ति अपने जीवन में कई अलग-अलग तरह की मुसीबतों से गुजरता है और हर किसी के लिए मुसीबत अलग-अलग हो सकती है। तो इसलिए आज का उपाय हर उस मुसीबत में किया जा सकता है जो शत्रु की तरह व्यवहार करती है। आज का जो उपाय, जो प्रयोग मैं आपको बताने वाली हूँ, ये आप सूर्य ढलने के बाद करें तो बहुत उत्तम लाभ देगा। इस प्रयोग को रात के समय किया जा सकता है या सूर्य ढलने के बाद आप करें तो इसके लाभ बहुत ज़्यादा उत्तम रूप से आपको मिलेंगे। ये प्रयोग बहुत ही सिद्ध प्रयोग है और जो लोग इसको आजमाते हैं उनको लाभ अवश्य मिलता है। इसलिए श्रद्धा और विश्वास से इस प्रयोग को करके देखें और आप अपने अनुभवों को बता सकते हैं कि क्या अनुभव आपको हुआ, क्या इसके लाभ आपको मिले। तो उपाय नोट कर लीजिए या आप इसे पॉज करके दोबारा भी वीडियो को देख सकते हैं। वीडियो के साथ बने रहें और उपाय को लिख लें। किसी कॉपी पर लिखने से उपाय आपको अच्छे तरीके से याद हो जाएगा और आप गलती नहीं करेंगे। इस प्रयोग को आपने कनेर के फूल के साथ करना है। कनेर का पीला फूल इस उपाय में आपने इस्तेमाल करना है। कनेर के फूल बहुत आराम से आपको कहीं से भी मिल जाएंगे। पीले रंग के ये फूल लेने हैं, ग्यारह फूल आप ले लें और इन फूलों को आप अपने घर में ले आएं। अब आपने अपने ही घर में कहीं भी जहां पर आपका पूजा स्थान हो वहां पर भी आप कर सकते हैं, पर दक्षिण दिशा मां काली की दिशा मानी जाती है। अगर आपके घर में मां काली की तस्वीर है तो आप उसे सामने रखें और ये ग्यारह कनेर के फूल मां काली को अर्पित करने हैं। सबसे पहले आपने क्रिया को स्टार्ट कैसे करना है, उसको कैसे शुरुआत करना है, आप मां काली की तस्वीर को रखें और उनके आगे एक दिया जलाएं जो तिल के तेल का होना चाहिए। उस दिए के सामने आपने कनेर के ग्यारह फूल रख देने हैं और वहाँ पर आप बैठ जाएं कुछ समय के लिए। हाथ में पानी लेकर संकल्प लें और माँ के आगे प्रार्थना करें, उस व्यक्ति का नाम लेकर जो आपका शत्रु है, या उस बीमारी का नाम लेकर जो आपकी शत्रु बनी हुई है, या उस स्थिति का नाम लेकर जो आपकी शत्रु की तरह व्यवहार कर रही है। तो आपको उस स्थिति का नाम लेकर बस इतना कहना है कि हे माँ, मुझे इस स्थिति से मुक्ति चाहिए, मुझे इस शत्रु से मुक्ति चाहिए, मुझे इस बीमारी से मुक्ति चाहिए। आप ये संकल्प लें और इस मंत्र का जाप जो यहाँ आज मैं बता रही हूँ, इस मंत्र का जाप करें। अगर आपने ग्यारह कनेर के फूल लिए हैं तो कम से कम ग्यारह माला इस मंत्र का जाप अवश्य करें। यह आपको ज़रूर आपके शत्रुओं से मुक्ति दिलाएगा, आपकी बीमारी से मुक्ति दिलाएगा या उस स्थिति से मुक्ति दिलाएगा जो आपका पीछा नहीं छोड़ रही है। मंत्र इस प्रकार से है, आप इस मंत्र को अपनी कॉपी पर नोट कर सकते हैं ताकि आप इसको जब भी बोलें तब आप भूल ना जाएं। ध्यान से इस मंत्र को सुनिए। ओम क्रीं काली काय नमः, ये मंत्र ग्यारह माला जप कर लें और आप देखेंगे कि किस तरह से शत्रु आपका पीछा छोड़ते हैं, वो कभी आपको परेशान नहीं कर पाएंगे। इस मंत्र को ग्यारह माला जपने के बाद जैसे ही आपने कनेर के फूल माँ को अर्पित कर दिए हैं, बस अब आप सुनिश्चित कर लें कि माँ काली आपकी रक्षा करेंगी। आपका कोई भी दुनिया में बाल भी बांका नहीं कर सकता। माँ काली की कृपा के आगे किसी शैतान का जोर तक नहीं चलता, क्योंकि माँ काली शक्ति स्वरूपा है। इसलिए अगर आप खुद को असुरक्षित महसूस करते हैं तो ये उपाय आप भी करके देख सकते हैं, आपको ज़रूर इसका लाभ मिलेगा। माँ काली ऐसी देवी हैं जो उन बच्चों की रक्षा करती हैं जो अपने आप की रक्षा नहीं कर सकते। तो अगर आपको भी किसी भी प्रकार का भय है, किसी भी प्रकार का शत्रु भय है या किसी भी प्रकार का कोई और भय है, तो आप ये उपाय कर सकते हैं और आपको इसके लाभ अवश्य देखने को मिलेंगे। माँ काली की आराधना शत्रु के लिए, मुकदमों के लिए की जाती है और आप इसे करके अपने जीवन में बहुत सारे लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो ये काली मंत्र आप भी जप सकते हैं और अपने दुश्मनों से राहत पा सकते हैं, शत्रुओं को आप अपने ठिकाने पर लगा सकते हैं। देखिए, जीवन में बहुत से उपाय ऐसे हैं जो आप सरलता से कर सकते हैं, बस उन्हें आजमाने की देर है। आप भी इसे आजमा के देखें, करके देखें, लाभ अवश्य मिलेगा। और ऐसे ही कौन से विषय के ऊपर आप वीडियो चाहते हैं, क्या विषय आप देखना चाहते हैं, कौन से रेमेडीज़ चाहते हैं, उपाय चाहते हैं, तो आप अपनी तकलीफ़ों को, आप अपने जो भी समाधान चाहते हैं उन प्रश्नों को कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज सकते हैं, ताकि आगे आने वाली वीडियोस में उनके समाधान आपको मिल सकें और आप अपने जीवन को सुरक्षित कर सकें और इसके साथ-साथ सरल और समृद्ध कर सकें। आज के लिए इतना ही। मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में अगले विषय के साथ। तब तक के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए।